हेलो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं जब भी नया वीडियो अपलोड करूँ आप उसे देख सकें। आज मैं समझाने जा रही हूँ कि थ्री डिजिट नंबर्स में place value and face value identify कैसे कर सकें। तो बच्चों को समझाने के लिए सबसे अच्छा एग्जाम्पल है, हम सबसे पहले थ्री डिजिट का जो भी नंबर हो उसके ऊपर एच टी ओ लिखते हैं। H T O means four is ones place, two is tens place, one is hundreds place. तो अब इसे कैसे समझाएंगे कि इसे एक्सपांडेड फॉर्म में अगर हमको एक्सप्लेन करना है तो कैसे एक्सपांड करेंगे। तो एक्सपांडेड फॉर्म में एक्सप्लेन करने के लिए मैंने यहाँ पर लिखा है वन is hundreds place, तो मैंने यहाँ पर वन हंड्रेड लिख दिया है। टू कौन से प्लेस पर है? टेंस के प्लेस पर है। ऐड किया, टू टेंस के प्लेस पर है। फोर कौन से प्लेस पर है? वंस के प्लेस पर है, तो प्लस फोर वंस। तो हंड्रेड, वन हंड्रेड, वन हंड्रेड को हम कैसे लिखते हैं? One double zero. Two tens को कैसे लिखते हैं? Means two times tens. Two time tens मैंने पिछले वीडियो में समझाया था टू टेंस कैसे लाया जाता है। टू टेंस मीन्स टेन का एक बंच। फॉर एग्जाम्पल ये टेन का एक बंच बन गया प्लस टेन का एक और बंच। अगर इसको ऐड किया जाए ten plus ten, two time tens है। यहाँ पर क्या लिखा है? Two tens. Two tens means ten, ten के दो बंच है। Ten plus ten is equal to twenty, तो two tens means twenty plus four ones. Four ones single digit number है, वंस सिंगल डिजिट नंबर है, तो फोर का value will remain same four. तो answer will be one hundred and twenty four. तो हंड्रेड के प्लेस पर वन है इसलिए वन हंड्रेड। फॉर एग्जांपल हंड्रेड के प्लेस पर अगर टू होता तो यहाँ पर two hundred. Now face value. Face value मैंने पहले ही समझाया है। Face value will remain the same number. One twenty four में face value for one, for one अगर वन के नीचे अंडरलाइन किया है और पूछा है कि what is the face value of one, for one the face value will remain same, that is one. For two the face value will remain same two, and for four face value will remain same for four. अब एक सिंपल सा एक्सरसाइज करवा लेते हैं बच्चों से ताकि उनको समझ में आ जाए कि Face value और place value हम कैसे लिखते हैं। तो इसके लिए मैंने एक बॉक्स बनाया है जिसमें लिखा है सारे numbers, three digit numbers mention किए हैं। Place value, place value H T O का फॉर्मेट हम यूज़ करेंगे, Face value के लिए भी एच टी ओ का फॉर्मेट यूज़ करेंगे। Face value में तो सेम नंबर लिखना है, जो भी डिजिट पूछा है एच हंड्रेड के प्लेस पर क्या नंबर है? टू है, तो यहाँ पर टू लिख देंगे। टी के प्लेस पर क्या है? टेंस के प्लेस पर वन। तो यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग के लिए एच टी ओ यहाँ पर भी हम मेंशन कर लेते हैं। तो now will start with face value. Two one nine का Face value, हंड्रेड के प्लेस का face value two one nine. Three one four का थ्री वन फोर सेम आएगा, same answer will come. Seven one two का seven one two, four eight eight का four eight eight, four hundred and eighty eight का four hundred and eighty eight, hundred का one zero zero, one sixty seven का one six seven, four thirty six का four three six, two seventy four का two seven four, same number will come. Face value, face can be changed? No. So face value will also not going to be changed. Three one eight, four sixty three का four six three, face value will remain the same number. अब फेस place value हम आइडेंटिफाई करते हैं। Place value आइडेंटिफाई करने के लिए एच टी ओ पहले मेंशन कर दिया, तो O, O single digit number है, सिंगल digit नंबर में कुछ भी एडिशन नहीं करना है हमको, तो हम सबसे पहले ओ लिख लेते हैं। यहाँ पर टू वन नाइन में, टू हंड्रेड एंड नाइनटीन में वंस के प्लेस पर नाइन है तो नाइन आ जाएगा। टेंस के प्लेस पर क्या है? वन है, तो वन टेंस मीन्स वन के आगे एक ज़ीरो लगा देंगे। बच्चे को भी ऐसे भी एक्सप्लेन कर सकते हैं कि अगर वन का वैल्यू समझना है तो वन के आगे कितना नंबर है, एक ही नंबर है, तो वन के आगे एक ज़ीरो लगा दो। टू के आगे कितने नंबर है, टू के आगे दो नंबर है, तो दो ज़ीरो लगा दो। ऐसे भी समझा सकते हैं हम बच्चों को। टू हंड्रेड, हंड्रेड का प्लेस है ना, हंड्रेड के प्लेस के लिए यहाँ पर मैंने क्या लिखा था, वन का one hundred is equal to hundred, two two अगर हंड्रेड होता तो टू हंड्रेड लिख देते। थ्री वन फोर में भी ऐसे ही करेंगे। फोर का place value four, single digit number will remain same. One के आगे कितने नंबर हैं, एक ही नंबर है, तो वन के आगे एक ज़ीरो लगा देंगे। थ्री के आगे कितने नंबर है, टू नंबर्स है, तो थ्री के आगे दो ज़ीरो लगा देंगे। It means three hundred. Seven one two में सेवन हंड्रेड के प्लेस पर है तो सेवन हंड्रेड, वन टेन के प्लेस पर है तो ten, two single digit number ones के प्लेस पर है। फोर हंड्रेड एंड एटी एट में फोर हंड्रेड है, हंड्रेड के प्लेस पर है तो फोर के आगे दो ज़ीरो आ जाएंगे। एट के आगे एक नंबर है तो वन ज़ीरो एटी, वो टेंस के प्लेस पर है। ऐसे करके हम बच्चों को आसानी से समझा सकते हैं। बच्चों को समझने में भी आसानी होगी और आराम से इंजॉय करते हुए मैथ सॉल्व करेंगे।
ये देखिए कितना आसान है। थ्री के आगे कितने नंबर हैं? टू नंबर्स हैं। आसानी से बच्चे समझ जाते हैं। फोर के आगे दो नंबर है तो फोर हंड्रेड। सिक्स के आगे एक नंबर है तो एक ज़ीरो। थ्री के आगे कोई नंबर है? नहीं नंबर है, तो वहाँ पर सिंगल डिजिट नंबर है तो थ्री आ गया। तो इस तरीके से हम आसानी को, आसानी से बच्चे को समझा सकते हैं। अब इसके बाद हम एक एक्सरसाइज भी दे सकते हैं बच्चों को सॉल्व करने के लिए, जिससे हमको समझ में आए कि बच्चे को कितना समझ में आए। एक एक्सरसाइज का फर्स्ट एग्जाम, फर्स्ट क्वेश्चन है फोर हंड्रेड एंड सिक्सटी टू। तो समझाने के लिए हम सबसे पहले यहाँ पर एच टी ओ लिख देंगे। अब एच क्या है? हंड्रेड है, तो हम एक्सप्लेन करेंगे। फोर क्या है? हंड्रेड है, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? फोर हंड्रेड प्लस सिक्स क्या है? टेंस है, तो सिक्स टेंस प्लस टू क्या है? वंस है, तो टू वंस। फोर हंड्रेड मैंने क्या समझाया था? फोर के आगे कितने नंबर्स है? दो नंबर है, तो फोर के आगे दो ज़ीरो लग गए। सिक्स के आगे कितने नंबर है? वन नंबर है, तो सिक्स के आगे एक ज़ीरो लग गया। टू के आगे कोई नंबर नहीं है, इसलिए यहाँ पर सिंगल डिजिट नंबर, तो answer will be four sixty two. तो हम उनको ये एक्सरसाइज दे सकते हैं। मैंने यहाँ पर कुछ नंबर्स दिए, three fifty one, two sixty seven, five thirty two, one eighty nine, ये सब नंबर्स को बच्चों को एक्सरसाइज के तौर पर दीजिए ताकि वो समझ करके अच्छे से मैथ सॉल्व कर सकें। Thank you. सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए और कमेंट्स में अपने कमेंट्स दीजिए मुझे। Thank you.